This video is for educational and knowledge purpose. Everything you will listen in this video is taken from the internet or any book or any documentary which is available for public. ऐसा भाई और ऐसी पत्नी भगवान किसी को ना दे। हर जुबान पर यही बात थी जब हाथों में हत्कडिया पहने, महिला और उसके जेठ को आगरतला से उदेपूर के परताप नगर थाने में लाया कया। महिला ने उम्र में 11 साल बड़े अपने जेठ से अवैद सम्मन्द बनाए। पती इस नाजायज रिष्टे में रोडा बनने लगा तो दोनों ने मिलकर उसकी हत्या कर दी। हत्यकांड की प्लानिंग 3,000 किलोमेटर दूर तिरपुरा में की गई थी और इसे अंजाम उदेपूर सहर में दिया गया। नमस्कार दोस्तों मैं हूँ रोहीत और आप देख रहे हैं टू स्टोरी हिंदी। 16 नवेंबर 2020 उदेपूर का लकरवाज गाउं दोपहर के सारे तिन वजे का वक्त। गाउं के ततकालीन उपसर पंज गंगाराम डांगी के मुबाइल की रिंग बजी। फोन रिसिप किया तो सामने वाले सक्ष ने बताया भाई सहाब सेक मता मंदिर के आगे उदै सागर किनारे प्लास्टिक के बोरे में लास पड़ी है। तब उन्होंने लास मिलने की सुचना उदैपूर के प्रतापनगर धाने में थी। पुलिस ने पहुंचकर प्लास्टिक बोरे का मुझ खुलवाया और लास को बाहर निकाला। लास को भारी भरकम पत्थर से बांध कर पानी में फेका गया था। वो पत्थर अभी भी लास से बंधा था। मिर्दक ने चेक शर्ट और चिंस पहनी होई थी। पुलिस ने अग्यात लोगों के खिलाफ हत्या का मामला दर्च कर चांच सुरू कर दी। अखबार, टीवी और सोसल मीडिया के जरिये सब की सिनाक्त के लिए काफी प्रयास किये गए। राजस्थान के सभी थानों में सब के पास से बरामत समान और हुलिय की जानकारी भेजी। लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। आखिरकार पोस्मोटम के बाद वैकूंड धाम सेवा संस्थान ने सब का अंतिम संसकार करवा दिया। वहीं मृतक की पहचान के प्रयास वो हत्यारों के तलास चलती रही। पांच महीने बीद जाने के बाद भी इस केस में पुलिस के हाथ कुछ नहीं लगा था। इस बीच पुलिस को पता चला कि उधैपूर के कुछ बदमास एक डेट सर्टिफिकेट बनवाने के लिए चक्कर काट रहे हैं। इसके लिए वह रुपे भी ओफर कर रहे हैं। उधैपूर की चीला स्पेसल पुलिस टीम के कॉंस्टेबल प्रहलाद राम को ये इनपूट मिला था। पुलिस का माता ठनक गया था कि आखिर वह किसका डेट सर्टिफिकेट बनवाना चाहा रहे हैं। इसके लिए रुपे देने को क्यों तैयार है। प्रहलाद राम को पता लगा कि उधैपूर का ही रहने वाला राकिस लोहार इस काम में लगा हुआ है। हाला कि वो किसका डेट सर्टिफिकेट बनवाना चाहता था ये अभी भी पता नहीं लग पा रहा था। इसे पुखता करने के लिए कॉंस्टेबल प्रहलाद राम ने अपने सोर्स की जडिये उस तक ये सोचना पहुँचाए कि कुछ रुपे लगेंगे और देट सर्टिफिकेट बन जाएंगे। हाला कि तप्राकेस लोहार ने मना कर दिया और बताया कि वो तो उसने ऐसे ही मजाग किया था। उन्हें तो किसी का पिजट सर्टिफिकेट नहीं बनवाना है। प्रहलाद राम के सोर्स ने भी बाद में इसे गलत बता दिया और कहा कि सायद कोई मजाग था। लेकिन कॉंस्टेबल प्रहलाद राम ने सोर्स के इसे मजाग बताने के बाद भी ये पता लगाने में लगे रहे कि आखिर सच क्या है। थोरे दिन बाद ही फिर उन्हें जानकारी मिली कि पिछले कुछ दिनों से राकेश लोहार और उसके साथ रहने वाले कुछ लर्कों के खर्चे बढ़ गये हैं। और वो काफी पार्टिया कर रहे थे। ये कोरोना का टाइम था। जब हर कोई आर्थिक तंगी में था। ऐसे में पुलिस का उन लड़कों पर सक्फ और बढ़ गया। पढ़ाद राम ने इस बात की पूरी जानकारी उच्च अधकारियों को दी और इसके बाद बेहती गोपनिये तरीके से राकेश लोहार और उसके साथ रहने वाले लड़कों में से एक लड़के को उठा लिया गया। सक्ती से पूछता चुई तो उसने बताया कि उसे ज़्यादा तो कुछ नहीं पता लेकिन सायद राकेश और उसके साथियों ने कोई बड़ा कांड किया है और उन्हें इसके बदले मोटी रकम भी मिली है। इस बीच राकेश के कॉल डिटेल से पता चला कि उसके पिछले दिनों असम की एक नंबर पर कई बार बात हुई। जिस नंबर से राकेश की बात हो रही थी। उसकी कुछ बार लोकेशन उधेपूर की भी आई है। जब उधेपूर जिला स्पेसल पुलिस टीम ने राकेश लोहार और उसके साथियों को पकड़ा वो थाने लाकर सक्ती से पूछ ताच की तो उन्होंने जो बताया वो हैरान करने वाला था। उन्होंने करीब पांच महिने पहले आगर तला निवासी उत्तमदास की हत्या कर उसकी लास को पत्थर से बांथ कर एक प्लास्टिक बोरे में प्याक कर उधेश आगर तलाव में फैंग दिया था। इस मडर के बदले में राकेस लुहार को असम निवासी तपंदास ने 12,44,000 रुपे दिये थे। अब तपंदास ने उत्तमदास का फरजी डेट सर्टिकेट बनवाने की जिम्यदारी भी दी थी और इसके बदले बनिया रकम देने वाला था। पुष्टाच में मिली जानकारी को परताब नगर थाना पुलिस को सेर किया गया तो पांच महिने पहले मिली अग्यात लास की जानकारी वेरिफाई हो गई। तपंदास को पकरने वहां पहुची थी वो मृतक उत्तमदास का सगा बड़ा भाई था। तपंदास ने पांच महिने पहले अपने घर परिवार और रिष्टेदार को यह पताया कि उत्तमदास बिजनेस के किसी काम से राजस्थान की उदेपुर गया था और वहीं उसकी क कोरोना से मौत हो गई थी उसने घरवालों को बताया कि कोरोना से मरने के चलते सब को असम लाना संभव नहीं था इसलिए अंतिम संसकार करके वहीं पर सारी सामाजीक और धार्मिक रसमें निभा दी थी उदेपुर पुलिस ने लोकल पुलिस टीम के मदद से तपंदास को पकर लिया तपंदास के अपने छोटे भाई उत्तमदास की पत्ली रुपा से अवैद संबंद थे इसकी भनक उत्तमदास को लग गई थी और वो दोनों के बीच रोडा बन गया था ऐसे में उसने और रुपा ने मिलकर उत्तमदास को खतम करने का प्लैन बनाया तपंदास उसने बताया कि उसने उद्यपूर में तहसील आफिस में फैप्रिकेशन के काम का कोई टेंडर लिया था काम के चलते उसका अक्सर उद्यपूर आना जाना होता था वहीं उसके पास राकेश लोहार नाम का लड़का काम करता था उसने राकेश को ही अपने भाई उत्तमदास क मारने की सुपारी दे दी उत्तमदास को काम के भाने से फ्लाइट से जैपूर भेजा गया और राहूल और उसके साथियों को उसे जैपूर एरपोर्ट से पिकप करने के लिए कहा प्लान ये था कि जैपूर से उदेपूर के रास्ते में उत्तम दास को खतम कर दिया जाएगा लेकिन तब अजमेर के आसपास उनका ये प्लान फैल हो गया प्लान फैल होने के बाद तपनदास भी फ्लाइट से उदेपूर पहुँचा राकेश लुहार और उसके सभी साथी एक जगा जमा हुए उत्तम को भी पाटी के बहाने बुलाया गया सभी ने मिलकर कार में बैटका सराब भी इस दोरान उत्तम की सराब में निंत की गोलिया मिला दी गई जब वो बेहोस हो गया तो गला घोट कर उसकी हत्या कर दी इसके बाद उसकी लास को पत्थर से बांध कर प्लास्टिक बैग में पैक कर उदैस आगर तलाव में फेंक दिया इसके बाद तपंदास वापस फ्लाइट से ही आगरतला चला गया तपंदास ने आगरतला पहुँचने के बाद वहाँ सभी को बताया कि उत्म पीमार है और उसे कोरोना हो गया है इसके बाद वो उसकी पत्नी को लेकर वापस उदेपुर पहुँचा दोनों कुछ दिन तक उदेपुर में गेस्ट हाउस में रुखे और जम कर अयासी की राजस्तान में ही कर दिया गया घर वालों ने उन दोनों की इस कहानी पर विश्वास कर लिया रूपा हत्या के बाद उत्तम दास के प्रपरटी को खुद के नाम करवाना चाह रही थी वहीं उसे असम सरकार से मिलने वाली कई सरकारी योजनाओं का लाव लेने के लिए उत्तम दास का डेट सर्टिफिकेट चाहिए था उसने तपंदास को डेट सर्टिफिकेट बनवाने के लिए कहा था तपंदास एक बार फिर राकेश लोहार को इसी काम का जिम्मा दिया पुलिस ने इस प्लाइन मडरकेश की पूरी कहानी सामने आने के बाद तपंदास साथियों को किरफतार कर लिया